Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं सोम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो के माध्यम से हम samajshastr BA 1st year 1st semester के छात्र छात्राओं के लिए जो मिड टर्म की परीक्षा उनकी होती है उसके लिए खास करके ऐसे पांच टॉपिक्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी परीक्षा में बस यहीं से प्रश्न आने वाले हैं। आने वाले सेमेस्टर एग्जाम्स के लिए यह वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। इसके अलावा जो मिड टर्म की परीक्षा होने वाली है या हो रही है किसी किसी विश्वविद्यालय में तो उसके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो अगर आपके पेपर का नाम, वैसे सभी विश्वविद्यालयों का सिलेबस सेम है, आपको पेपर वन पेपर टू दोनों के माध्यम से समझाने का प्रयास रहेगा। तो ba 1st Semester के इन पांच टॉपिक से प्रश्न आएंगे, कौन-कौन से प्रश्न बनते हैं इसको भी जान लीजिएगा। छः प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, उनमें से तीन प्रश्न आपको करने होते हैं और आपका पंद्रह नंबर का पेपर होता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार से आपका सेमेस्टर टाइप के जो मिड टर्म सेमेस्टर होता है, यानी मिड टर्म परीक्षा होती है वो, ठीक है, यानी तिमाही परीक्षा जिसको आप बोल सकते हो, ठीक, तो वो परीक्षा के में ऐसे ऐसे प्रश्न आते हैं। तो इससे पहले हमने और सब्जेक्ट के एक प्रकार से टॉपिक्स के बारे में चर्चा कर दी है जो कि आपको बहुत हेल्पफुल लगा और आप लोगों ने कमेंट किया कि सर जी और भी ऐसी वीडियो हमको दीजिए, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपको हर एक सब्जेक्ट की इस प्रकार से वीडियो दे दी जाए ताकि आप आसानी से अपनी तैयारी को धार दे सकें और अच्छे तरीके से अच्छे अंक प्राप्त कर सके, अच्छी जो है रणनीति के साथ अपनी परीक्षा को दे सके। इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं पढ़ाने का आपको प्रयास कर रहा हूँ। तो ba 1st Semester-2023 की परीक्षाओं के लिए sociology का ये मॉडल पेपर है मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन के दृष्टि से लिए, यानी कि उसके लिए। ओके, तो सबसे पहले हमको samajshastr के बारे में पढ़ लेना है कि samajshastr किसे कहते हैं, samajshastr का अर्थ और परिभाषा जान लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में प्रश्न आपसे पूछेगा कि samajshastr से आप क्या समझते हैं, samajshastr के जो है प्रकृति को बताते हुए उसके विशेष क्षेत्र की विवेचना कीजिए, या samajshastr का वैज्ञानिक अर्थ और परिभाषा बताइए, कुछ इस प्रकार से प्रश्न पूछ सकता है। ठीक है, या samajshastr एक वैज्ञानिक विषय है, सामाजिक जो है विषय है, ऐसे आपसे पूछ सकता है, यानी प्रकृति के बारे में। तो बस आपको थोड़ा सा samajshastr के बारे में जान लेना। वैसे मैं samajshastr के अर्थ को बताऊं, samajshastr का अर्थ क्या है सभी को पता होगा कि यूरोप में फ्रांस की क्रांति से पैदा होने वाली जो उथल-पुथल है उसके कारण से कहीं ना कहीं पे आप देखेंगे फ्रांसीसी विचारक जो आते हैं उनका नाम है अगस्त कॉम्ट। अगस्त कॉम्ट ने ही समाज का व्यवस्थित अध्ययन करने के लिए एक नए विज्ञान पर विकास, मतलब उसके विकास पर बल दिया, खास करके जिसका नाम हम लोग जो है क्या जानते हैं, sociology के नाम से। उससे पहले उसको सामाजिक भौतिकी कहा जाता था samajshastr को, लेकिन जब से अगस्त कॉम्ट ने इसको sociology नाम से संबोधित किया और यहीं से इसका नाम samajshastr यानी sociology प्रारंभ हो जाता है। इसीलिए अगस्त कॉम्ट को ही हम samajshastr का जनक मानते हैं। ठीक है, तो समाजशास्त्र मुख्य रूप से बात की है तो दो शब्दों से मिलकर के बना है, सोसियस और लोगस। सोसियस जो शब्द है लेटिन भाषा का शब्द है और दूसरा शब्द जो लोगास है वो ग्रीक भाषा का है। सोसियस माने होता है समाज, सोशियो मतलब कि सोसाइटी, शास्त्र माने हो या एक प्रकार लोगस माने होता है शास्त्र या विज्ञान, यानी कि समाज का विज्ञान है, समाज का एक प्रकार से शास्त्र है जो समाजशास्त्र है। ठीक, तो इस प्रकार से अर्थ इसका समझ लेते हैं। इसके अलावा जे एस मिल ने इस नाम को अवैध कहा, sociology को अवैध नाम कहा जे एस मिल ने। जे एस मिल ने कहा कि इसकी जगह पर अगर हम इथियोलॉजी शब्द का प्रयोग करते हैं या इथोलॉजी शब्द का प्रयोग करते तो ज़्यादा बेटर रहता। ठीक है, चूँकि इसके अंदर मानव समूहों के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है, इसीलिए इसको इथोलॉजी कहना ज़्यादा बेटर होगा इस प्रकार से। लेकिन मिल के इस प्रस्ताव की खूब कटालोचना हुई। बाद में हर्बर्ट स्पेंसर आते हैं, sociology शब्द को ही अधिक उपयुक्त मानने लगते हैं और इस प्रकार से उन्होंने कहा कि प्रतीकों की सुविधा और सूचक जो है सूचकता उसकी उत्पत्ति संबंधी वैधता से कहीं अधिक महत्वपूर्ण होती है, इसीलिए खास करके sociology sociology ही कहा जाए इसको, ये ज़्यादा बेटर नाम है। इसके अलावा चूँकि समाज जो होता है व्यक्तियों का एक समूह नहीं होता है, संबंधों की एक जटिल व्यवस्था होती है, संबंधों की व्यवस्था होती है। लेपियर कहते हैं कि समाज मनुष्यों के एक समूह का नाम नहीं है, बल्कि मनुष्यों के बीच होने वाली जो अंतरक्रियाएं होती हैं इनके प्रतिमानों को ही हम समाज कहते हैं। तो कुल मिलाकर के समाज होता है संबंधों की व्यवस्था और उन्हीं संबंधों की व्यवस्था को, संबंधों की जो अध्ययन होता है, जो संबंध होते हैं परस्पर व्यक्तियों में समाज के अंतर्गत निवास कर रहे, उन्हीं के संबंधों का अध्ययन करते हैं। समाज अमूर्त होता है, उसी अमूर्त संबंध को हम समाजशास्त्र विषय वस्तु के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। ये इसका एक प्रकार से परिभाषा है। कुछ विद्वान समाजशास्त्र को समाज का अध्ययन मानते हैं, जिसमें दुर्खीम, गिडिंग्स, समनर, वार्ड का नाम आता है। कुछ विद्वान समाज को सामाजिक संबंधों का अध्ययन मानते हैं, जिनमें खास करके आपको पता होगा तमाम सारे विद्वानों का नाम आता है, मैंने ऑलरेडी आप सभी को बता रखा है, आप वीडियोस देख लीजिएगा, उसमें हर एक चीज़ों के बारे में मैंने विस्तार से चर्चा कर दी है। ओके, इसके अलावा कुछ विद्वान ऐसे जो समाजशास्त्र को सामाजिक अंतरक्रियाओं का अध्ययन मानते हैं, जैसे गिन्सबर्ग हो गए, सिमेल हो गए, हाफ हाउस हो गए, ये लोग हो गए। इसके अलावा कुछ लोग हो गए जो समाजशास्त्र को समूहों का अध्ययन मानते हैं, उसमें हेनरी जो है हेरी जॉनसन हो गए या अन्य विद्वान हो गए। कुल मिलाकर के आप देखेंगे कि वार्ड की परिभाषा जो है समाज शास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है, बड़ी ज़बरदस्त परिभाषा है और सामाजिक संबंधों की व्यवस्था के आधार पर समाजशास्त्र को परिभाषित करने में वार्ड का सबसे प्रथम स्थान रहा है। इस प्रकार से मैकाइबर पेज की बात की है तो समाज शास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, मैकाइबर पेज कहते हैं। दुर्खीम कहते हैं कि समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधानों का विज्ञान है। जे एफ क्यूबर कहते हैं कि समाजशास्त्र को मानवीय संबंधों के वैज्ञानिक ज्ञान की व्यवस्था के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इस प्रकार से समाजशास्त्र की तमाम सारी परिभाषाओं को अगर हम पढ़ें तो समाजशास्त्र में समाज और सामाजिक संबंधों के अध्ययन का इतना महत्व होता है कि उन्हीं पर पूरा का पूरा समाजशास्त्र कहीं ना कहीं पे एक तरीके से घेरे हुए होता है। तो कुल मिलाकर के समाजशास्त्र के बारे में ये आपको जान लेना चाहिए। समाजशास्त्र अच्छा प्रश्न यहाँ पर यह भी उठता है कि सामाजिक संबंध क्यों बनते हैं, सामाजिक संबंध कैसे बनते हैं, ये तमाम प्रकार की चीज़ें हैं। आप चैप्टर वन मेरा देख लीजिएगा, मैंने पढ़ाया है, उसमें मैंने विस्तार से चर्चा कर दी इन सभी के बारे में। तो समाजशास्त्र के बारे में आपको अर्थ, परिभाषा, प्रकृति, इन सभी चीज़ों के बारे में जानना चाहिए। समाजशास्त्र का जो विषय क्षेत्र है उसमें आप देखेंगे स्वरूपात्मक संप्रदाय भी है, जॉर्ज सिमेल का विचार भी अलग तरीके से दिया गया। क्योंकि समाज में आप देखते हैं मानव समाज, पशु समाज, सामाजिक समूह, सामाजिक मूल्य, अंतर्क्रिया, तमाम प्रकार की चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। कुल मिलाकर के सामाजिक जो एक प्रकार से क्रियाएं होती हैं वो अलग-अलग स्थानों पर भी होती हैं और कई प्रकार के जो है समुदाय हो, मतलब कि संप्रदाय हैं, समन्वयात्मक संप्रदाय हो गए, ठीक। तो इन सभी के अंतर्गत तमाम प्रकार की चीज़ों के बारे में हम अध्ययन करते हैं। कुल मिलाकर के समाजशास्त्र की विषय वस्तु की जो रूपरेखा है उसके अंतर्गत हम बहुत सारी चीज़ों का अध्ययन करते हैं। कुछ विद्वान तो कहते हैं, जैसे कि अगर बात की जाए गिन्सबर्ग, तो गिन्सबर्ग समाज सामाजिक स्वरूप शास्त्र हो गया, सामाजिक प्रक्रियाएं, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक व्याधिकी, ये सब समाजशास्त्र के अंतर्गत पढ़ते हैं। केरन्स कहते हैं कि मानवीय क्रियाएं, सामाजिक संगठन, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक परिवर्तन, सामाजिक संस्थाएं, सामाजिक संहिताएं, ये सब हम इसके विषय क्षेत्र के अंतर्गत पढ़ते हैं। इसके अलावा सामाजिक शास्त्र के जो मिली जुली एक प्रकार से विषय क्षेत्र के बारे में है, उसमें खास करके आप देखेंगे जैसे कि समाजशास्त्रीय विश्लेषण होता है, इसमें आप देखेंगे कि मानव संस्कृति और समाज का अध्ययन होता है, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य का और दृष्टिकोण का अध्ययन होता है, सामाजिक विज्ञानों में वैज्ञानिक जो पद्धतियाँ होती हैं उनका अध्ययन होता है। दूसरी सामाजिक जीवन की प्राथमिक इकाइयाँ जैसे कि सामाजिक क्रिया हो गई, सामाजिक संबंध हो गया, मानव व्यक्तित्व हो गया, समूह हो गया, समुदाय हो गया। अब समुदाय नगरीय भी हो सकता है, ग्रामीण समुदाय, समितियाँ, संगठन, जनसंख्या, समाज, ये सब कुछ आधारभूत संस्थाएँ होती हैं समाज की, जैसे परिवार, नातेदारी, आर्थिक संस्थाएं हैं, राजनीतिक और वैधानिक संस्थाएं हैं, धार्मिक संस्थाएं हैं, कुछ कुछ शैक्षणिक हैं, कुछ वैधानिक संस्थाएं हैं, कुछ मनोरंजनात्मक संस्थाएं हैं, कुछ कल्याण संबंधी संस्थाएं हैं, कुछ कलात्मक संस्थाएं हैं, तो कुछ अभिव्यक्तिकारी मतलब कि अभिव्यक्तिकारी संस्थाएं हैं। तो कुल मिलाकर के आधारभूत सामाजिक संस्थाएं जिनका अध्ययन समाजशास्त्र के अंतर्गत हम करते हैं। इसके अलावा मौलिक सामाजिक प्रक्रियाएं हैं जिसका अध्ययन हम समाजशास्त्र के अंतर्गत करते हैं, जैसे कि विभेदीकरण या स्तरीकरण की प्रक्रिया हो गई, सहयोग हो गया, समायोजन हो गया, सात्मीकरण हो गया, ये सब हम पढ़ते हैं। सामाजिक संघर्ष हो गया, उसमें क्रांति, युद्ध, ये सब सम्मिलित कर सकते हैं हम। संचार हो गया, उसमें जनमत का निर्माण, परिवर्तन की सम्मिलित सब हो जाता है। समाजीकरण और सैद्धांतिकरण हो गया, सामाजिक मूल्यांकन हो गया, ठीक है, सामाजिक विचलन हो गया, उसमें अपराध और आत्महत्या हो गया, सामाजिक एकीकरण हो गया, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक परिवर्तन, ये सब समाजशास्त्र के अंतर्गत हम अध्ययन करते हैं। तो यानी समाजशास्त्र का जो अध्ययन है ये थोड़ा सा जटिल है, मतलब एक प्रकार से जटिल क्या है, एक प्रकार से व्यापक है। समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र छोटा नहीं, समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र अत्यंत व्यापक है, बड़ा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र आप लिख सकते थे। तो प्रश्न आपसे पूछ सकता है कि समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए, इसकी विषय वस्तु को समझाइए, तो आसानी से आप समझा सकते हैं। या प्रश्न पूछ सकता है कि समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों का वैज्ञानिक अध्ययन विवेचना कीजिए, ऐसे प्रश्न आपसे पूछता रहता है तो आप आसानी से कर पाएंगे। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर बात की जाए अगला जो है आपका अगला है आपका samajshastr का अन्य सामाजिक विज्ञान, और samajshastr की प्रकृति को लेकर के भी प्रश्न पूछा गया है। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने प्रकृति को लेकर के भी बताया है। चूँकि विज्ञान के रूप में samajshastr की प्रकृति अगर हम समझें तो उसमें चूँकि samajshastr जो है वैज्ञानिक पद्धतियों पर आधारित है, यानी वैज्ञानिक अध्ययन पद्धतियों पर आधारित सब विषय वस्तु है, इसलिए इसको वैज्ञानिक मानते हैं। नियमों को ज्ञात करने में सहायता होता है विज्ञान के संबंध है चूँकि इसका। इसके अलावा समाजशास्त्रीय नियम किस सीमा तक सार्वभौमिक है ये भी बताता है। इसके अलावा आनुभविक अध्ययनों के द्वारा सिद्धांतों का निर्माण भी हो सकता है इसमें। इसके अलावा वैज्ञानिक अध्ययन के लिए अवधारणाएँ उपयोगीकरण होता है, जैसे कि आप देख सकते हो एलेक्स इंकेलस ने कहा इस बात को। इसके अलावा आप देखेंगे कुल मिलाकर के ये विषय वस्तु ऐसी है जो कि samajshastr सामाजिक एक विज्ञान इसलिए है, मतलब एक सामाजिक विज्ञान है ना कि प्राकृतिक विज्ञान। ऐसा किसने कहा है? ये रॉबर्ट बी स्टीड कहते हैं कि samajshastr जो है एक वैज्ञानिक विज्ञान है ना कि प्राकृतिक विज्ञान है। इन्होंने कहा कि samajshastr एक वास्तविक विज्ञान विज्ञान है, आदर्शात्मक विज्ञान नहीं है। samajshastr एक शुद्ध विज्ञान है, व्यवहारिक विज्ञान नहीं है। samajshastr एक अमूर्त विज्ञान है, मूर्त विज्ञान नहीं है। samajshastr एक सामान्य विज्ञान है, विशेष विज्ञान नहीं है। samajshastr एक तार्किक और अनुभव सिद्ध विज्ञान है। ये बताया किसने? ये बताया भाई रॉबर्ट बी स्टीड ने। इनकी एक पुस्तक है the social order, बड़ी फेमस पुस्तक है। उसी पुस्तक में इस samajshastr की वैज्ञानिक प्रकृति को इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से समझाते हुए इन छह पहलुओं को बताया। ओके, कुल मिलाकर के आप देखेंगे कि samajshastr सामाजिक विज्ञान है, प्राकृतिक विज्ञान नहीं है। samajshastr वास्तविक यानी पॉजिटिव साइंस है और नॉर्मेटिव साइंस नहीं है। इसके अलावा samajshastr जो है प्योर विज्ञान एक प्रकार से है, व्यवहार यानी अप्लाइड विज्ञान नहीं है। Abstract sociology is abstract and don't जो है कॉन्क्रीट, यानी कि मूर्त नहीं है, वो सामान्य विज्ञान है, स्पेशल विज्ञान नहीं है। ठीक, ये चीज़ें आप समझिए samajshastr के बारे में। कुल मिलाकर के samajshastr की प्रकृति इस प्रकार से जो है विद्वानों ने बताई। तो samajshastr के ये चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा तो आपसे पूछ सकता है कि एक विज्ञान के रूप में samajshastr की प्रकृति की विवेचना कीजिए, या विज्ञान क्या है, samajshastr को किस प्रकार से विज्ञान कहा जा सकता है, ऐसे प्रश्न आपसे पूछ सकता है। तो ये भी प्रश्न आपका तैयार कर लीजिएगा, हो सकता है आपकी परीक्षा में आ जाए। इसके अलावा samajshastr और अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ उसका क्या संबंध रहा, इससे प्रश्न आपके आ सकता है। जैसे कि samajshastr का संबंध जो है, अगर खास करके बात की है तो इसे राजनीति शास्त्र से रहा है, samajshastr का संबंध भूगोल से रहा है, samajshastr का संबंध मानव शास्त्र रहा है, samajshastr का संबंध आर्थिक विचारधारा यानी अर्थशास्त्र रहा है। तो ये भी आपको थोड़ा सा जानना पड़ेगा। ओके, ये भी आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है। तो इस प्रकार से ये samajshastr और अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ उसका क्या संबंध है, इसको थोड़ा सा जान लेना परम आवश्यक है। मानव शास्त्र से samajshastr इसलिए संबंधित है चूँकि संस्कृति, सामाजिक संगठन, नातेदारी व्यवस्था, ये सब इसी से संबंधित है, सामाजिक नियंत्रण हो गया। राजनीति शास्त्र इसलिए संबंधित चूँकि उसमें आप देखिएगा नातेदारी में, मतलब कि सॉरी राजनीति शास्त्र में चूँकि व्यक्ति और समाज, सामाजिक चेतना, ये सब कहीं ना कहीं पे samajshastr और राजनीति शास्त्र में दोनों में मिलती हैं।
कुल मिलाकर के इतिहास से भी संबंधित, चूँकि ऐतिहासिक पद्धति, सामाजिक परिवर्तन, कार्य कारण संबंध, ये सब पढ़ने के लिए इतिहास का सहारा लेना पड़ता है। इसके अलावा दर्शन शास्त्र, सामाजिक मूल्य, सामाजिक न्याय, ये सब पढ़ने में दर्शन शास्त्र, श्रम कल्याण, नियोजन, औद्योगिकरण, ये सब sociology में पढ़ते हैं और अर्थशास्त्र में भी पढ़ते हैं। मनोविज्ञान में आप सामाजिक सीख, मानव व्यक्तित्व और मानव व्यवहार या मनोविज्ञान में भी पढ़ते हैं और समाजशास्त्र में भी पढ़ते हैं। कुल मिलाकर के हर एक विषय से संबंध रखता है और अंतर भी रहता है, इसको आपको समझना पड़ेगा थोड़ा सा। आपसे ही पूछेगा कि समाजशास्त्र की परिभाषा दीजिए, अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ इसके संबंधों की विवेचना कीजिए, तो आप थोड़ा सा संबंधों के बारे में बता सकते हैं। ये हो गया। इसके अलावा अगला है समुदाय, समिति और संस्था। समुदाय, समिति और संस्था पर थोड़ा थोड़ा आप पढ़ लीजिएगा, एग्जाम पॉइंट अब इसे बढ़िया प्रश्न है और सेमेस्टर में तो एकदम से मज़ा आ जाएगा अगर आप इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चूँकि समुदाय की, सॉरी, इसके अलावा तीसरा पॉइंट आपका छूट गया, समाज और पशु समाज। चूँकि समाज और पशु समाज की अगर बात की है तो समाज आप सभी को पता होगा समाज किसे कहते हैं। समाज सामाजिक संबंधों की एक व्यवस्था है। मैकाइवर पेज ने इस पर मोहर लगाई है। क्या कहा कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, ये बात ध्यान रखिएगा। और गिडिंग्स कहते हैं कि समाज स्वयं में एक संघ अथवा संगठन है अथवा औपचारिक संबंधों का एक ऐसा योग होता है समाज, जिसमें सहयोग देने वाले लोग पारस्परिक संबंधों के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। इस प्रकार से गिडिंग्स महोदय ने समाज के बारे में बताया। राइटर कहते हैं कि समाज एक अमूर्त धारणा है जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाने वाले पारस्परिक संबंधों की संपूर्णता का बोध कराती है। इसके अलावा गिन्सबर्ग कहते हैं कि समाज ऐसे व्यक्तियों की सामूहिकता है जो अनेक संबंधों और व्यवहारों की जो विधियां होती हैं उनके द्वारा संगठित होता है और उन व्यक्तियों से अलग होता है जो इस प्रकार के संबंधों द्वारा बंधे हुए नहीं हैं अथवा जिनके व्यवहार उनसे भिन्न है, इस प्रकार से बताते हैं। टालकट पार्सन्स की जब बढ़िया परिभाषा, उन्होंने कहा कि समाज को उन मानवीय संबंधों की जटिलता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो समाज और साध्य के रूप में की गई क्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं, चाहे वे यथार्थ हों या केवल प्रतीकात्मक हों, ये बताया। इस प्रकार से आप देखिएगा समाज शास्त्र, समाज की अगर बात की जाए तो समाज कुल मिलाकर के आप देखिए, पहला बात तो ये है समाज की कि समाज का निर्माण सामाजिक संबंधों से होता है, ठीक। और ये क्या है, अमूर्त है, जटिल है और परिवर्तनशील भी है। संबंध जो होते हैं परिवर्तनशील भी होते हैं, जटिल भी होते हैं और अमूर्त होते हैं, संबंध दिखाई नहीं पड़ते हैं। दूसरी बात यह है कि समाज का निर्माण करने वाले सामाजिक संबंध मनमाने ना होकर के बहुत से सांस्कृतिक नियमों के द्वारा क्या होते हैं, बंधे होते हैं। और यही कारण होता है कि समाजशास्त्र के जो प्रकार्यात्मक अर्थ है उसके अनुसार समाज को एक दूसरे से संबंधित इकाइयों की भूमिकाओं से जो बनने वाली संरचना है या व्यवस्था है उसके रूप में हम स्पष्ट करते हैं, उसके रूप में हम समझते हैं, ठीक। तीसरी बात यह है समाज को समझने के लिए कि समाज में व्यक्ति का महत्व केवल इसी अर्थ में होता है कि व्यक्तियों के द्वारा ही सामाजिक संबंधों की स्थापना की जा सकती है, और अगर व्यक्ति नहीं रहेंगे तो सामाजिक संबंधों की कल्पना भी नहीं हो पाएगी, और जब सामाजिक संबंधों की कल्पना नहीं हो पाएगी तो समाज आ, कैसे बनेगा, और जब समाज ही नहीं रहेगा तो किसका अध्ययन करेगा, समाजशास्त्र। ये चीज़ है। और चौथा तत्व इसका एक प्रकार से बोल सकते हो कि समाजशास्त्र को मिलाकर के एकत्रीकरण को ही हम, यानी कि इन सभी चीज़ों को स्वयं व्यक्तियों के एकत्रीकरण को ही समाज नहीं कहते हैं, ये तीन चीज़ें इसमें समाहित होनी चाहिए। तो चौथा पॉइंट ये आप लिख सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये चीज़ें थी सामाजिक संबंध के बारे में जो मैंने बताया, सामाजिकता के बारे में।
अब आपके उन्हें प्रश्न उठ रहा होगा कि केवल सर जो है, अच्छा समाज में आप देखेंगे समाज की विशेषताएं, मानव समाज की और लक्षण क्या क्या। समाज सबसे पहली बात अमूर्त होता है। दूसरी बात, मैकाइबर और किंग्सले डेविस ने समाज की अवधारणा को आ, की विशेषताओं को बताते हुए कहा था, ये सारी विशेषताएं उन लोगों ने बताई। जैसे समाज अमूर्त है पहली बात। दूसरी बात, समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। तीसरी बात, तीसरी बात क्या कहा, तीसरी बात ये कहा कि पारस्परिक जागरूकता। तीस चौथी बात कहा कि समाज में समानता और भिन्नता दोनों होती है। चौथी बात कहा इन लोगों ने, सॉरी जो है पांचवी बात कहा इन लोगों ने कि समाज में सहयोग भी होता है, समाज में संघर्ष भी होता है। छठवीं बात इन लोगों ने कही कि पारस्परिक निर्भरता, समाज के व्यक्ति जो होते हैं या एक समाज दूसरे समाज पर क्या होता है, पारस्परिक निर्भर होता है। इसके अलावा सातवीं बात, प्रतीकात्मक संचार होते हैं इसमें। आठवीं बात, समाज परिवर्तनशील होता है, हर एक एक जैसा समाज नहीं होता, हमेशा समय के साथ परिवर्तित होता रहता है। इसके अलावा समाज केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं है, समाज आप देखेंगे जैसे कि आप देखेंगे हाथी हो गए, नर बानर हो गए, सब दीमक हो गई, चींटी हो गई, ये सब भी एक प्रकार से पारस्परिक जागरूकता, संघर्ष, समानता, भिन्नता इसके रूप में हम इनमें भी देख सकते हैं। यानी कि समाज कई सारे होते हैं, एक सरल समाज होता है, जटिल समाज होता है, एक आदिम समाज होता है, ठीक। तो ये कुल मिलाकर के आप देखेंगे एक पशु समाज होता है। पशु समाज के बारे में किंग्सले डेविस की एक पुस्तक है ह्यूमन सोसाइटी। ह्यूमन सोसाइटी पुस्तक में उन्होंने लिखा कि समाज केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं है, चींटियों, दीमकों, चींटी मतलब कि चिड़ियों, बंदरों, इस प्रकार के जो दूसरे जीवधारी होते हैं उन सभी के समूहों में भी समाज की विशेषताएं पाई जा सकती हैं। अनेक विद्वान और प्रमुख रूप से खास करके डार्विन की अगर बात की जाए तो डार्विन ने यहाँ तक माना कि जो कुछ विकसित नर बानर हैं उनकी शारीरिक रचना में होने वाला जो क्रमिक परिवर्तन है उसके माध्यम से मनुष्य अपने वर्तमान तक पहुँच सका है। यानी कि एक उद्विकास का सिद्धांत जो डार्विन का है, मानव विकास का, उसमें आप देखिएगा उन्होंने बानरों की उत्पत्ति से यानी कि जो आदि मानव से लेकर के आदिम समाजों से लेकर के सरल समाज तक किस प्रकार से एक प्रकार से पूरी विशेषता रही है, इसके बारे में उन्होंने बताया। कुल मिलाकर के जो है पशु समाज भी एक समाज है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ख़ास करके चूँकि मानव और पशु समाज में शारीरिक अंतर ये होता है कि विकसित मस्तिष्क होता है मनुष्य का और उनका मस्तिष्क थोड़ा सा कम विकसित होता है, ठीक है। संभाषण की क्षमता मनुष्य में ज़्यादा होती, पशुओं में कम होती है। सीधे खड़े हो सकने में क्षमता मनुष्यों की ज़्यादा होती है, पशुओं की कम होती है। हाथों का लचीलापन आप देखेंगे जो है दो हाथ प्राणी मतलब प्रत्येक प्राणी में पाए जाते हैं, लेकिन पशुओं के दोनों हाथ पैरों के समान ही होते हैं और उनको संतुलित करने में थोड़ा सा उनको दिक्कत होती है और हम लोगों में थोड़ा सा मतलब कोई दिक्कत नहीं होती है। और भी तमाम सारी शारीरिक भिन्नताएँ हैं। चूँकि मानव शरीर पर पशुओं की अपेक्षा जो है बाल बहुत कम होता है और पशुओं के शरीर पर बाल अधिक होता है। मनुष्य की नाक की बनावट जो होती है और बाहर को निकले हुए कान, केंद्रित की जाने जा सकने वाली दृष्टि, आगे को निकला हुआ चौड़ा माथा, ये सब सभी सुविधाएँ होती हैं। पशुओं को ऐसी सुविधाएँ नहीं प्राप्त होती है। और कुल मिलाकर के पशुओं की दांत बड़े होते हैं, बाल बड़े होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, मनुष्य के कम होते हैं। इसी प्रकार से सांस्कृतिक अंतर भी है, चूँकि जब मनुष्य ज़्यादा जागरूक होता है, यौन संबंध जो होते हैं मनुष्य में नियमबद्ध होते हैं, मतलब कि नियम के तहत होते हैं, प्रतीकात्मक अंतर होता है, बहुत सारे विशेषीकरण की प्रक्रिया हो गई, भाषा और संस्कृति मनुष्य जानते हैं, सामूहिक निर्णय मनुष्य लेते हैं, सांस्कृतिक विरासत मनुष्य को प्राप्त होती है, नैतिकता, संबंधों की जटिलता, ये सब मनुष्यों में केवल होती है, पशुओं समाजों में नहीं होती है। लेकिन फिर भी पशुओं समाज भी हो सकता है, पशु समाज भी है, लेकिन पशुओं में समाज होता है परंतु संस्कृति नहीं होती, ये बात भी ध्यान रखिएगा। पशुओं में क्या होता है, समाज तो होता है लेकिन संस्कृति नहीं होती है पशुओं में। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। यानी कि पशु समाज जो है उसका अध्ययन समाजशास्त्र नहीं करता है। समाजशास्त्र किसका अध्ययन करता है, केवल मनुष्य समाज का अध्ययन करता है। आपसे पूछेगा ऑब्जेक्टिव में प्रश्न कि क्या जो है मनुष्य जो है एक प्रकार से या समाजशास्त्र समाज मतलब कि मनुष्य समाज का अध्ययन करता है, पशु समाज का अध्ययन करता है, या फिर ए बी ए, ए और बी दोनों कर, करता है। तो आप बताएंगे केवल पशु मतलब कि केवल मनुष्य समाज का या मानव समाज का अध्ययन करता है समाजशास्त्र जो है, सभी का अध्ययन नहीं करता है। ओके, क्लियर हो गई बातें। अगला पॉइंट, तो ये पशु समाज और मनुष्य समाज के बारे में कुछ बातें हो गई। इसके अलावा समिति, समुदाय और संस्था, इन सभी के बारे में ऑलरेडी हमारे चैप्टर मतलब कि चैनल पर वीडियोस पड़ी हुई हैं, तो विस्तार से उसमें हमने हर चीज़ों को समझा रखा है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर देख सकते हो। चले हम, समुदाय क्या होता है, समुदाय को अंग्रेजी में कम्युनिटी और समिति को अंग्रेजी में हम एसोसिएशन और संस्था को अंग्रेजी में हम क्या बोलते हैं, इंस्टीट्यूशन। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। तो समुदाय की अगर बात की, समुदाय क्या होता है भाई, समुदाय जो होता है अगर हम बात करेंगे तो व्यक्तियों का तुलनात्मक रूप से एक बड़ा समूह होता है जो एक निश्चित क्षेत्र में सामुदायिकता की भावना के द्वारा संगठित रहता है और अपने सदस्यों की सभी आवश्यकताओं को पूरा करता है और जीवन प्रयत्न वहीं पर बना रहता है। कुल मिलाकर के आप देखिएगा कि समुदाय सामान्य जीवन का क्षेत्र होता है और उनकी सामुदायिक भावना होती है। आगबर्न और निमकाफ कहते हैं कि किसी सीमित क्षेत्र के अंतर्गत राजनीति मतलब सामाजिक जीवन के संपूर्ण संगठन को ही हम समुदाय कहते हैं। किंग्सले डेविस कहते हैं कि समुदाय एक ऐसा स्थानीय समूह होता है जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के सभी पहलू आ जाते हैं। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। बोगार्डस कहते हैं कि समुदाय एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसमें कुछ सीमा तक हम की भावना होती है, जो एक निश्चित क्षेत्र के में जीवन व्यतीत करता है और जीवन प्रयत्न वहीं पर रहता रहता मतलब कि रहता है। ठीक, कुल मिलाकर के समुदाय की अगर विशेषताओं की बात की है तो व्यक्तियों का एक बड़ा समूह होता है, उसको हम समुदाय बोल सकते हैं। उसमें और एक निश्चित भूभाग में रहता हो, ठीक है, सामुदायिकता की भावना पाई जाती हो उसमें। इसके अलावा सामान्य जीवन व्यतीत कर रहा हो, कॉमन लाइफ जीवन व्यतीत कर रहा हो, सामान्य नियम हो उसमें, अंतर समुदाय हो, स्वतः विकास हो समुदाय का, ठीक है, एक विशिष्ट नाम होता है समुदाय का अपने अपने। तो इस प्रकार से इसके कुछ चीज़ें थी जो मैंने बता दिया। अच्छा, समाज और समुदाय में अंतर ये होता है कि समाज जो होता है सामाजिक संबंधों की व्यवस्था है और समुदाय व्यक्तियों का समूह है, यानी कि समुदाय वो दिखाई पड़ेगा, समुदाय मूर्त है और समाज अमूर्त है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, समाज में क्या होता है कि केवल सहयोग ही नहीं बल्कि संघर्ष होता है, विरोध होता है, प्रतियोगिता भी होती है। जबकि समुदाय में क्या होता है, सामुदायिक भावना होती है, ऐसी भावना जो केवल सहयोग के लिए ही विकसित हो पाती है, उसमें संघर्ष नहीं होता। समुदाय में संघर्ष नहीं होता, कम्युनिटी में संघर्ष नहीं होता, कम्युनिटी में केवल और केवल सहयोग होता है। जबकि सोसाइटी में क्या होता है, समुदाय समाज में संघर्ष भी होता है, विरोध भी होता है, प्रतियोगिता भी होती है, कंपटीशन भी होता है, सब कुछ होता है। समाज जो होता है उसका कोई निश्चित भूभाग नहीं होता है, क्योंकि संबंधों की व्यवस्था होती है तो कोई क्राइटेरिया नहीं होती है। जबकि समुदाय की क्राइटेरिया होती है, एक, एक निश्चित भूभाग होता है, एक निश्चित भू क्षेत्र होता है। समाज जो होता है वो अधिक व्यापक होता है, अधिक अस्थायी होता है, जबकि समुदाय जो होता है समाज की तुलना में बहुत छोटा होता है और समाज की अपेक्षा कम स्थायित्व होता है इसमें। इसके अलावा जो समाज होता है, एक समाज के अंतर्गत अनेक समुदाय विद्यमान हो सकते हैं, जबकि एक समुदाय का निर्माण कभी भी अनेक समाजों के मिलने से नहीं होता है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा सा अंतर था, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, ठीक है। इसके अलावा समाज का एक समा, समाज चूंकि एक समान व्यवस्था है, इसीलिए इसका कोई एक विशेष नाम नहीं होता किसी समाज का, जबकि प्रत्येक समुदाय का एक विशेष नाम होता है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। बात की जाए समिति की, समिति को अंग्रेजी में एसोसिएशन कहते हैं। एसोसिएशन की परिभाषा को देते हुए एसोसिएशन क्या है कि जब कुछ व्यक्ति किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए क्या करते हैं, कुछ लोगों का सहयोग लेकर के उसके आधार पर एक संगठन का निर्माण करते हैं, वो तब उसी व्यक्तियों के संगठन को हम समिति कहते हैं। जैसे कि दुर्गा पूजा करवाने के लिए कुछ विशेष व्यक्ति इकट्ठा होते हैं और उसमें चंदा वंदा लेकर के एक दुर्गा पूजा करने के लिए एक ब्यौरा सेट करते हैं कि हमको नौ दिन तक जो है ये करना है, ये, ये इस पद पर रहेगा, वो एक, एक समिति का निर्माण करते हैं, तो वो समिति होती है, ठीक है। समिति में क्या होता है, मैकाइवर पेज कहते हैं कि एक समिति व्यक्तियों का कोई भी वह समूह होता है जो किसी सामान्य उद्देश्य अथवा उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए संगठित होता है। गिन्सबर्ग कहते हैं किसी निश्चित उद्देश्य या उद्देश्यों को पूरा करने के लिए कुछ व्यक्ति सहयोग के आधार पर एक संगठन की रचना करते हैं, तब उसे हम एक समिति कहते हैं। बोगार्डस कहते हैं कि साधारणतः किसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए मिलजुल कर कार्य करने वाले व्यक्तियों को ही समूह, मतलब जो मिलजुल करने वाले व्यक्तियों के समूह होते हैं उसी को हम समिति कहते हैं। गिलिन और गिलिन कहते हैं कि समिति व्यक्तियों का ऐसा समूह होता है जो किसी कुछ निश्चित उद्देश्य या उद्देश्यों की पूर्ति के द्वारा उसको मतलब उसके लिए संगठित होता है और कुछ मान्यता प्राप्त कार्य प्रणालियों के द्वारा कार्य करता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि समिति जो होती है सहयोग पर आधारित होती है और व्यक्तियों का एक संगठन होता है जो कुछ निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए विचारपूर्वक संगठित होता है और समितियाँ भंग भी हो जाती हैं, यानी कि इसमें स्थायित्व कम होता है। समिति की विशेषताओं की अगर मैं बात करूं तो समिति की विशेषताएं जैसे कि व्यक्तियों का मूर्त संगठन होता है समिति में, एक निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए समिति बनाई जाती है, विचारपूर्वक स्थापना करते हैं लोग इसको बैठ करके, ऐच्छिक सदस्यता होती है, आप समिति के सदस्य बन सकते हैं चाहे तो नहीं बन सकते हैं, और नियमों पर आधारित होती है समिति। अस्थायी स्वभाव होता है, यानी कभी भी समिति भंग हो सकती है। सदस्यों के बीच औपचारिक संबंध पाए जाते हैं, यानी कानूनी संबंध पाए जाते हैं, औपचारिक संबंध होते हैं। जैसे समिति कहीं से जैसे कॉलेज हो गया, कॉलेज कुछ विद्यार्थियों, शिक्षकों और अन्य कर्मचारियों का एक संगठन है जिसका उद्देश्य शिक्षा का प्रसार करना है। इसकी सदस्यता ऐच्छिक है। तो ये एक अनेक नियमों पर आधारित है। इस प्रकार कॉलेज एक क्या है? समिति है। कॉलेज क्या है? कॉलेज अपना एक समिति है, गांव पंचायत एक समिति है, परिवार भी एक समिति है, मजदूर संघ भी एक समिति है, राजनीतिक दल भी एक समिति है। कुल मिलाकर के आप देखेंगे समिति कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो संस्था भी मिलेंगी आपको, समिति भी मिलेंगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, समिति और समाज में क्या अंतर होता है? समिति जो होती है व्यक्तियों का एक संगठन है और इसीलिए अमूर्त है, और समाज जो होता है अमूर्त होता है, चूँकि संबंधों की व्यवस्था है। समिति का निर्माण बहुत बाद की घटना है, और जबकि समाज का अस्तित्व असभ्यता बर्बरता के युग से ही आपको मिलता है। यानी समाज का एक इतिहास समिति से बहुत पुराना है, जबकि समिति अभी नई नई बनी है। समिति का निर्माण विचारपूर्वक और योजनाबद्ध से होता है। समाज का विकास स्वतः होता है, धीरे धीरे होता है। समिति एक अस्थायी संगठन है, जबकि समाज तुलनात्मक रूप से बहुत अस्थायी व्यवस्था है। समिति कृत्रिम संगठन है, समाज एक जो है प्राकृतिक उपज है। समुदाय और समिति में जो अंतर होता है, समुदाय जो होता है उसमें व्यक्ति की सभी प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। समिति केवल कुछ उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बनाई जाती है। समुदाय का आकार बड़ा होता है, समिति का आकार छोटा होता है। समुदाय में हम की भावना होती है, घनिष्ठ संबंध होता है, महत्व होता है उसका। समिति के सदस्यों में औपचारिक संबंध होता है, स्वार्थ प्रधान संबंध होता है, उसमें समुदाय में स्वार्थ नहीं जुड़ा हुआ होता है। समुदाय की सदस्यता प्रत्येक व्यक्ति के लिए अनिवार्य होती है, समिति के लिए एक प्रकार से अनिवार्य नहीं होती है, सदस्यता अनिवार्य नहीं होती है। समुदाय का जन्म स्वतः होता है, समिति का आवश्यकता के अनुसार ही हम उसका निर्माण करते हैं समिति का, ठीक है। इसके अलावा एक समुदाय में सभी व्यक्तियों की स्थिति लगभग समान होती है, जबकि समिति में क्या होता है, कुछ लोग ऊंचे पद पर होते हैं, कुछ लोग नीचे पद पर होते हैं, यानी अलग-अलग उसमें होते हैं। समुदाय में स्थानीय क्षेत्र एक निश्चित भूभाग का होना जरूरी होता है, जबकि समिति के लिए किसी निश्चित भूभाग की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार से समुदाय और समिति में कुछ अंतर हो गया। आगे समझते हैं संस्था। संस्था जो होती है, संस्था क्या होती है भाई? इंस्टीट्यूशन जिसको कहते हैं। संस्था की अगर बात की तो संस्था जो होती है सामाजिक नियमों तथा कार्य प्रणालियों की एक व्यवस्था होती है, इसीलिए संस्था भी अमूर्त होती है, ठीक है, जो सामाजिक मूल्यों, नियमों और कानूनों के अनुसार व्यक्तियों को अपने उद्देश्य पूरा कराने की अनुमति देती है। संस्था क्या करती है? कि अनुमति देती है, ठीक। मैरिल और एलरिच कहते हैं कि सामाजिक संस्थाएं आचरण के वे प्रतिमान हैं जो मनुष्य की मुख्य आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए निर्मित हुए हैं, जबकि मैकाइवर पेज कहते हैं कि सामूहिक क्रिया की विशेषता बताने वाली कार्य प्रणाली के अस्थायित्व रूप या अवस्था को ही हम संस्था कहते हैं। यानी कि ये सब परिभाषाएं आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखनी चाहिए और बाकी विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारा Model Paper 2022 वाला देख सकते हो, और जो हमने चैप्टर वाइज वीडियो हर एक शब्द मतलब कि पूरा करवाया है, सिलेबस करवा दिया था लगभग, तो वो देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। उसमें मैंने चीज़ सारी चीज़ों को विस्तार से समझा समझा करके बताया है। और रॉस महोदय कहते हैं कि सामाजिक संस्थाएं संगठित मानवीय संबंधों की वह व्यवस्था है जो सामान्य इच्छा द्वारा स्थापित या स्वीकृत होती है। गिलिन और गिलिन कहते हैं कि सामाजिक संस्था कुछ सांस्कृतिक विशेषताओं का स्पष्ट करने वाले वे नियम होते हैं जिनमें काफ़ी स्थायित्व होता है, जिनका कार्य सामाजिक आवश्यकताओं को पूरा करना होता है। यानी संस्था की अगर बात की जाए तो नियमों की एक व्यवस्था होती है संस्था, अमूर्त प्रकृति होती है, दिखाई नहीं पड़ती है संस्था। सामूहिक स्वीकृति होती है संस्था की। सुपरिभाषित उद्देश्य होता है, यानी कि परिभाषी अच्छे तरीके से इसकी होती है परिभाषा, और ये औपचारिक होता है। अस्थायित्व होता है संस्था का, संस्था बनी रहती है। और मतलब कि समुदाय और समिति की अपेक्षा संस्था अधिक अस्थायी होती है। प्रतीक होता है संस्था का अपना एक सिंबल होता है, ठीक है, उसी सिंबल के द्वारा होता है। सामूहिक घटना होती है। तो संस्था का विकास जो होता है, समनर कहते हैं कि सबसे पहले विचार आता है, उसकी पुनरावृत्ति होती है, फिर वही विचार आदत में बदलता है, फिर सामूहिक पुनरावृत्ति होती है, फिर वही जनरीति में बदल जाती है, फिर अतीत के अनुभवों को जनरीति के साथ जोड़ा जाता है, फिर उसके बाद में प्रथाओं का निर्माण होता है, फिर समूह की स्वीकृति और कल्याण की भावना जब प्रथाओं के साथ जुड़ती है तब एक लोकाचार बनता है। जब लोकाचार में एक निश्चित संरचना लोकाचार की हम बना देते हैं तो वही संस्था का निर्माण कर देती है, और संस्था मतलब क्या होता है, एक व्यवस्था होती है, ठीक। तो इस प्रकार से जो है इन्होंने बताया समनर महोदय ने संस्था के बारे में। कुल मिलाकर के आप जो है संस्था के कार्य होते हैं, संस्था कई बार संस्था के उदाहरण जैसे कि विवाह हो गया, नौकरी के नियम हो गए, ये सब क्या है, एक संस्था ही होते हैं, दिखाई पड़ते। संविधान हो गया, उत्तराधिकार के नियम हो गए, परीक्षा प्रणाली हो गई, आचार संहिता हो गई, ये सब संस्था के उदाहरण हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जैसे राजनीतिक दल हो गया, दुकान, इसके अलावा जो है जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उसके व्यक्तियों का संगठन होने के कारण संस्था उसको हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन विवाह की विशेषताओं को देखें तो स्पष्ट हो जाता है कि विवाह जो है नियमों का और कार्यविधियों की एक व्यवस्था है, इसके लिए विवाह एक संस्था है, ठीक। कुल मिलाकर के ये चीज़ें। अच्छा, समिति और संस्था में अंतर को लेकर के प्रश्न भी बनता है। तो समिति जो होती है व्यक्तियों का समूह है, अंतर क्या है? पहला अंतर कि समिति जो होती है वो व्यक्तियों का एक समूह होता है, जबकि संस्था जो होती है कार्य के ढंगों अथवा नियमों की एक व्यवस्था होती है। वीडियो को दो से तीन बार देखेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, इसीलिए मैं दोहरा नहीं रहा हूँ ताकि आप एक बार वीडियो फिर से देख लीजिएगा। आप परीक्षा से पहले दो तीन चार बार इसी वीडियो को देख लीजिएगा तो एक ओवरव्यू हो जाएगा और यहीं से आपका प्रश्न आ जाएगा और कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं, कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बस यही, बस वीडियो को तीन से चार बार आप देख लीजिएगा, दो से तीन बार देख लेंगे तो भी चल जाएगा। समिति मूर्त होती है, आप सभी को पता है, संस्था अमूर्त होती है। समिति किसी विशेष उद्देश्य या उद्देश्यों को पूरा करने के लिए स्थापित की जाती है। संस्था जो होती है धीरे धीरे विकसित होती है, इसका एकाएक निर्माण नहीं किया जा सकता संस्था का। समिति जो होती है व्यक्तिगत कल्याण से अधिक संबंधित है, जबकि संस्था सामूहिक कल्याण को अधिक महत्व देती है। समिति के नियम औपचारिक होते हैं, जिसको व्यक्ति इसलिए बदलने का प्रयत्न करते हैं जिससे उसका निजी स्वार्थ पूरा हो सके, जबकि संस्था की अवहेलना करना एक असामाजिक कार्य समझा जाता है। इसीलिए इसका नियंत्रण शक्ति बहुत अधिक होती है संस्था की, ये परिवर्तन कम होता है संस्था में, समिति में अधिक मात्रा में हो जाता है। समिति अपेक्षाकृत अस्थायी होती, कभी भी भंग हो सकती है। संस्था जो होता है अपेक्षाकृत कहीं अधिक अस्थायी होता है, इसके लिए संस्था का भी भंग हो सकता है, संस्था भंग हो सकती है, लेकिन समिति जल्दी भंग हो सकती है, संस्था बहुत बाद में भंग हो सकती है कभी-कभी, ठीक है। समितियों का संस्कृति के विकास में विशेष योगदान नहीं होता, जबकि संस्थाएं जो होती हैं सांस्कृतिक विशेषताओं को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाने का महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है संस्था का यही। समिति के अधिकांश प्रतीक भौतिक होते हैं, जबकि संस्था के प्रतीक जो होते हैं सांस्कृतिक विशेषताओं के द्वारा ही निर्धारित किए जाते हैं कि क्या प्रतीक होगा संस्था का। तो कुल मिलाकर के परिवार एक समिति भी है और संस्था भी, ये बात भी ध्यान रखिएगा, एग्जाम में प्रश्न बनता है कि परिवार क्या है, परिवार एक समिति भी है, परिवार एक संस्था की भी है। ओके, हम समितियों के सदस्य हैं, संस्थाओं के नहीं, ये कथन किसका है? मैकाइवर और पेज ने कहा था कि हम समितियों के सदस्य होते हैं, संस्थाओं के नहीं है। We belong to association not to institution. ठीक है, यह कथन कहीं ना कहीं पे संस्था की तुलनात्मक प्रकृति को स्पष्ट करने में बहुत सहायता प्रदान करता है। इस प्रकार से आप देखते हैं ये सब संस्थाएं होती हैं और सम, समुदाय, समिति और संस्था ये पारस्परिक निर्भर एक प्रकार से होते हैं। चूँकि आप देखिएगा गांव क्या है, गांव एक समुदाय है। एक उदाहरण समझिएगा, गांव, कोई भी गांव एक समुदाय होता है, गांव एक समुदाय है। स्कूल क्या है, एक समिति है। गांव के अंदर एक स्कूल होता है, स्कूल क्या है, एक समिति है। क्या है, एक समिति है। चूंकि एक निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए स्कूल की स्थापना की गई, तो स्कूल एक समिति है। और स्कूल को संचालित करने वाले जो नियम होते हैं, जो व्यवस्था होती है, वह संस्था कहलाती है। तो भाई नियम और कायदे दिखाई पड़ते नहीं दिखाई पड़ते, तो इसलिए संस्था अमूर्त होती है। गांव एक समुदाय है, चूंकि गांव दिखता है तो वो मूर्त होता है। एक स्कूल जो कि एक समिति है तो मूर्त होता है। समुदाय और संस्था, देखिए समुदाय और समिति ये मूर्त होते हैं, समाज और संस्थाएं अमूर्त होती हैं। क्लियर हो गई बातें। समूह भी आपका क्या होता है, एक मूर्त होता है। ओके, क्लियर हो गई बातें। तो समुदाय जो होता है पारस्परिक निर्भर, चूंकि गांव का बच्चा स्कूल में पढ़ता है और स्कूल के नियमों को फॉलो करता है, तो आप समझिए एक गांव जो है एक समुदाय है और स्कूल जो उसके अंदर बना है वो समिति है, और जो स्कूल चलाने का जो नियम कायदा है वो क्या है, वो संस्था है। तो समिति, संस्था और समुदाय आपके क्लियर हो गई चीज़ें, समझ में आ गई बातें। तो ये तीनों को बड़े अच्छे तरीके से हमने आपको समझा दिया। समुदाय क्या है, समुदाय एक गांव है, समिति एक स्कूल है और संस्था जो स्कूल का नियम कायदा है वो है। तो यानी तीनों पारस्परिक संबंध रखते हैं आपस में, ठीक। और इनसे समा, समाज का निर्माण होता है, अच्छे तरीके से सामाजिक संबंधों का निर्माण होता है। अगला टॉपिक बस यहीं से आपका प्रश्न फंस जाना, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आपको और चीज़ें बता दी, जैसे कि परिवार, परिवार चैप्टर भी आपका बहुत महत्वपूर्ण है। परिवार किसे कहते हैं आप सभी को पता होगा। परिवार क्या होता है, परिवार आप सभी को पता होगा परिवार के बारे में। परिवार जो होता है वो क्या होता है भाई, मैकाइवर पेज कहते हैं कि परिवार उस समूह का नाम है जो यौन संबंधों पर आधारित होता है, इतना छोटा एवं शक्तिशाली होता है जो संतान के जन्म और पालन पोषण की व्यवस्था करता है, वो होता है परिवार। ठीक है, परिवार में आप देखते हैं माता पिता होते हैं, भाई बहन होते हैं, पुत्र होता है, पुत्रियां होते हैं, जीवन साथी होता है, ये होता है परिवार। ओके, जिसबर्ट कहते हैं, सॉरी अकबर निमकाप कहते हैं कि जो है उनकी परिवार बच्चों अथवा बिना बच्चों वाले पति पत्नी अथवा किसी पुरुष और स्त्री में से एक के साथ रहने वाले बच्चों की लगभग एक अस्थायी समिति होती है, उसी को कहते हैं। और अकबर निमकाप की एक पुस्तक है the family, उसमें उन्होंने निमकाप ने स्वीकार किया कि परिवार के लिए माता पिता के साथ उनके बच्चों का होना भी जरूरी होता है, ये बताया। जिसबर्ट कहते हैं कि परिवार का अर्थ सामान्यतः ऐसे स्त्री और पुरुष से होता है जो एक या एक से अधिक बच्चों से अस्थायी रूप से संबंधित होते हैं, ये बताते हैं। आगबर्न के समान जिसबर्ट ने भी परिवार को इसके जो है सीमित आकार के आधार पर ही स्पष्ट किया है। इसके अलावा किंग्सले डेविस कहते हैं कि परिवार ऐसे व्यक्तियों का समूह होता है जिनके एक दूसरे के प्रति संबंध विवाह नया जो है समरक्तता पर आधारित होते हैं, जो इस मतलब कि एक दूसरे के नातेदार होते हैं वो भी परिवार बोल सकते हैं। ठीक इस प्रकार से लोगों ने परिवार की परिभाषा दी। परिवार की विशेषताओं की अगर बात की तो परिवार में सार्वभौमिकता होती है, भावात्मक आधार होता है परिवार का, उसी से लोग एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं लोग। रचनात्मक प्रभाव होता है परिवार में, यानी परिवार के सभी सदस्य अपने व्यवहार के द्वारा एक दूसरे को रचनात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। छोटा आकार होता है परिवार का, सदस्यों के असीमित उत्तरदायित्व होते हैं। परिवार के किसी भी सदस्य के दायित्वों की कोई निश्चित सीमा नहीं होती है, असीमित उत्तरदायित्व होता है। अपनी क्षमता और कुशलता के अनुसार वे सभी लोग कार्य किया करते हैं, एक दूसरे के मतलब कि जो एक दूसरे सभी सदस्यों के लिए उपयोगी होते हैं वो कार्य किया करते हैं। परंपराओं की प्रधानता होती है परिवार में, आप सभी को पता होगा। वंश, नाम, उत्तराधिकार, धार्मिक विधि विधान, ये परिवार के द्वारा ही उनको पता चलता है। सामाजिक ढांचे में केंद्रीय स्थिति होती है, आपको पता होगा। ठीक है, परिवार में कोई एक मुखिया होता है। परिवार की अस्थायी और अस्थायी प्रकृति भी होती है। परिवार एक समिति भी होती है, संस्था भी होती है, बात भी ध्यान रखिएगा। परिवार कई प्रकार का होता है, एक तो संगठन और आकार के आधार पर एकाकी परिवार हो गया, संयुक्त परिवार हो गया, विस्तृत परिवार, ये हो गया संगठन और आकार के हिसाब से परिवार। एक होता है सत्ता और निवास और वंश नाम के आधार पर परिवार। ठीक है, जैसे एक होता है मातृसत्तात्मक परिवार, यानी कि और एक होता है पितृसत्तात्मक परिवार। माता प्रधान है, मतलब कि जो है महिला प्रधान है, महिला मुखिया है घर की, तो मातृसत्तात्मक परिवार। पिता प्रधान तो पितृसत्तात्मक प्रधान। इसके अलावा आप देखें एक विवाह के आधार पर परिवार होता है। ठीक, जैसे कि एक विवाही परिवार, बहुविवाही मतलब बहुपत्नी विवाही परिवार, बहुपद विवाही परिवार, ये सब परिवार होता है। और इसमें बहुपद विवाही परिवार में भी दो प्रकार के, एक तो भ्रातुक बहुपद विवाही परिवार, एक अभ्रातुक बहुपद विवाही परिवार, ये सब होते हैं। तो परिवार के बारे में मैंने प्रकार भी बता दिया। परिवार के कई सारे कार्य और महत्व भी होते हैं। परिवार की अगर बात की जाए तो आप देखिएगा बीर स्टीड महोदय इसके दस प्रमुख कार्यों का बताते हैं परिवार का। सबसे पहले परिवार का कार्य होता है कि बच्चों को जन्म देना। दूसरा कार्य होता है कि यौन संबंधों पर नियंत्रण रखना। तीसरा कार्य बताया कि संबंधों की देख रेख मतलब सदस्यों की देख रेख करना। चौथा कार्य बताया कि सांस्कृतिक विशेषताओं की सीख देना। पांचवा कार्य बताया बीर स्टीड ने कि समाज में एक रूपता को उत्पन्न करना, ये भी परिवार का काम होता है। और छठवां कार्य बताया बीर स्टीड ने कि सदस्यों के जीवन की रक्षा करना, जो सदस्य हैं उनके जीवन की रक्षा करना परिवार का कर्तव्य है। इसके अलावा आपसी सहयोग को बढ़ाना, ये भी इसका कर्तव्य है परिवार का ही। ठीक है, इसके अलावा सदस्यों का समाजीकरण करना यानी सोशलाइजेशन की क्रिया परिवार से ही संबंध होती है, तो वो भी सदस्यों को एक विशेष सामाजिक स्थिति देना, ये भी परिवार का ही कार्य है। इसके अलावा आर्थिक क्रियाएं करना, ये भी एक प्रकार से परिवार का ही कार्य है। तो इस प्रकार से परिवार के कार्य हैं, ये मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा परिवार की बात की है तो वर्तमान समय में परिवार में बहुत परिवर्तन हो रहा है, परिवार के आकार में परिवर्तन हो रहा है, संयुक्त परिवार से छोटे परिवार बनते जा रहे हैं, पिता के अधिकारों की कमी हो रही है, माताएं अपना एक प्रकार से और दोनों लोग आपस में सारे मैनेज करके घर चलाते हैं, स्त्रियों और युवकों की शक्ति में वृद्धि हो रही है धीरे धीरे, ठीक है, वृद्धों के नियम कायदे अब धीरे धीरे भंग होने लगे हैं, परिवार में आ, जो है अस्थायित्व तो पैदा हो चुका है, कभी परिवार भंग हो जा रहा है, सामाजिक कार्यों में परिवर्तन हुआ है, सांस्कृतिक कार्यों में परिवर्तन हुआ है, आर्थिक कार्यों में, मनोरंजन संबंधी कार्यों में परिवर्तन हुआ है, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। आप देखेंगे जो है कई सारी चीज़ें हैं। अब परिवार के अंतर्गत ही नातेदारी वगैरह आ जाती है, इसके बारे में वैसे अभी प्रश्न आपसे नहीं पूछेगा, तो ये हो गया परिवार। और अगला आता है आपका विवाह। विवाह चैप्टर तो आप सभी को पता होगा भाई, विवाह के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे, विवाह भी मैंने पढ़ा रखा है, ये सब चैप्टर मैंने पढ़ा दिया ऑलरेडी, तो वो भी आप समझ लीजिएगा। वैसे यहाँ तक आपका मिड टर्म में आएगा नहीं, प्रश्न पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी मैंने सोचा आपको बता दें, ठीक है। तो अगर विवाह की बात की तो विवाह क्या होता है? वेस्टरमार्क कहते हैं कि विवाह को एक या अधिक पुरुषों का एक या अधिक स्त्रियों के साथ होने वाला वह संबंध कहकर परिभाषित किया जा सकता है जो प्रथा अथवा कानून के द्वारा स्वीकृत होते हैं, जिसमें विवाह से संबंधित दोनों पक्षों और उनसे उत्पन्न होने वाले बच्चों के अधिकारों और कर्तव्यों का समावेश होता है। मजूमदार एवं मदान कहते हैं कि विवाह संस्था का संबंध एक विशेष सामाजिक स्वीकृति से होता है जो साधारणतया कानूनी स्वीकृति अथवा धार्मिक संस्कार के रूप में होती है, जो विषम लिंग के व्यक्तियों को यौगिक संबंधों को स्थापित करने और उनसे संबंधित सामाजिक और आर्थिक संबंधों को का उन्हें अधिकार देती हैं। इस प्रकार से विवाह के को परिभाषित करते हुए हॉबेल कहते हैं कि विवाह सामाजिक आदर्श नियमों की एक समग्रता होती है जो विवाहित व्यक्तियों के पारस्परिक संबंधों को उनके रक्त संबंधियों और अन्य नातेदारों के एक प्रकार से नातों नातेदारों के प्रति परिभाषित करती है और उन पर नियंत्रण रखती है। ये चीज़ हो गई। विवाह एक सामाजिक संस्था है। इसके अलावा आप देखिएगा कुल मिलाकर के यह संस्था प्रमुख रूप से व्यक्तियों को यौन संबंधों का अधिकार देती है कि हाँ आप आप ये चीज़ें कर सकते हैं। और एक प्रकार से कई सारी चीज़ें हैं। विवाह कई सारे कई सारे उद्देश्य होते हैं, जैसे कि परिवार की स्थापना करना हुआ, यौन इच्छाओं की नियमबद्ध तरीके से पूर्ति करना हुआ, आर्थिक सहयोग, बच्चों का पालन पोषण करना हुआ, ये सब होता है विवाह का उद्देश्य, ठीक है। विवाह कई प्रकार के होते हैं। विवाह के अगर मैं आपको बताऊँ विवाह के प्रकार की, तो एक होता है एक विवाह परिवार, मतलब कि एक विवाह जिसको आप मोनोगेमी कहते हैं। एक होता है आपका जैसे कि एक विवाह, एक होता है जो है बहुविवाह यानी बहुपत्नी विवाह जिसको कहते हैं। एक होता है बहुपद विवाह, ठीक, कई प्रकार के विवाह होते हैं, आप सभी को पता होगा। और एक होता है आप देखिएगा बहुपत्नी विवाह में भी कई सारे प्रकार होते हैं। एक आपको अंतर्विवाह और बहिर्विवाह भी एक होता है। अंतर्विवाह बहिर्विवाह आप सभी को पता होगा। बहिर्विवाह में गोत्र बहिर्विवाह, प्रवर बहिर्विवाह, सपिंड प्रवर बहिर्विवाह, टोटम बहिर्विवाह, ये सब विवाह होते हैं। ठीक, तो एक प्रकार से इसका महत्व भी है विवाह का। एक तो पारिवारिक जीवन की स्थापना करने के लिए, बच्चे को वैध रूप प्रदान करने के लिए। अगर कोई बच्चा भी बिना विवाह के पैदा हो जाता तो वो अब मतलब कि एक प्रकार से उसको क्या कहते हैं, एक प्रकार से अवैधानिक बच्चा है, यानी कि जिसको आप कहते हैं कि नाजायज़ औलाद। ठीक, इसके अलावा सामाजिक संबंधों की सुदृढ़ता होती है विवाह के द्वारा, व्यक्ति का समाजीकरण होता है, संस्कृति का संचरण होता है, यौन संबंधों की नियमबद्धता होती है, यानी कि एक प्रकार से आप अच्छे तरीके से एक, एक स्त्री और पुरुष एक साथ एक कमरे में रह सकते हो। उससे पहले आप कोई रह करके समाज में दिखाओ फिर दिक्कत की बात होती है। इस प्रकार से चीज़ें होती है। विवाह यानी इन सभी चीज़ों को जो है एक प्रकार से करता है अच्छे तरीके से। विवाह के कई प्रकार होते हैं। अब इसमें हिंदू विवाह और मुस्लिम विवाह, ईसाई विवाह, जनजाति विवाह, ये सब अलग अलग तरीके से होते हैं। क्योंकि अलग अलग समाजों में अलग अलग धर्म के हिसाब से अलग अलग विवाह के नियम होते हैं, अलग अलग कायदे होते हैं। उनको भी समझने के लिए हम चर्चा करेंगे आने वाले समय में। तो वो सब आपके जो सेमेस्टर वाले एग्जाम होंगे उनमें आएंगे, तो उसके लिए मैं कार्य कर रहा हूँ। समाज मतलब कि एक प्रकार से सारी चीज़ें हो रही है, लेकिन फिर भी अभी आपको इतना यहाँ पर समझने के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो मैंने आपको समझा दी। यहाँ पर लगभग आपको बहुत सारे चैप्टर को मैंने बता दिया। और वैसे ही आपको समिति, संस्था, विवाह और बड़े-बड़े एक बड़े-बड़े चैप्टर हैं, दो-दो दिन लगते हैं समझाने में, लेकिन वैसे मैंने आपको एक तीव्र गति से समझाया, एक रिवीजन के तौर पर दे दिया ताकि आपको एक प्रकार से कैप्सूल मिल जाए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप आसानी से अपनी परीक्षा दे सकेंगे और निश्चित तौर पर आप अच्छे अंक प्राप्त करेंगे, यही मैं उम्मीद करता हूं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इसी प्रकार से वीडियो आपको मिलती रहेगी। बाकी चैप्टर वाइज विस्तार से वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध हो रही है, आप सभी लोग आसानी से Live क्लास बिल्कुल फ्री में यूट्यूब पर हमारे पा सकते हो। ओके, चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल जुड़ने के लिए। गुड नाइट, I love you सभी लोगों को, गुड नाइट सभी लोगों को, गुड नाइट। धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए।